नमस्कार, मैं सरिता राव, आप सभी का स्वागत है SPN9news के खास प्रोग्राम सकारात्मक खबर में। आज सकारात्मक खबर में हम बात करेंगे mulayam singh yadav की। 22 नवंबर को mulayam singh yadav का जन्मदिन है और इस जन्मदिन को लेकर के शिवपाल खेमे में और अखिलेश खेमे में अभी से तैयारियां शुरू हो गई हैं। akhilesh yadav के खेमे में क्या तैयारियां चल रही है इसकी तो अभी कोई चर्चा नहीं हो रही, लेकिन हाँ, shivpal yadav के खेमे में अभी से तैयारियां शुरू हो गई जिसकी चर्चा अभी से उड़ने लगे हैं। shivpal yadav के बेटे aditya yadav ने साफ कर दिया है कि 22 नवंबर को akhilesh yadav के पिता यानी कि mulayam singh के जन्मदिन को हम उनके जन्मदिन दिवस के रूप में नहीं बल्कि धर्मनिरपेक्षता दिवस के रूप में मनाएंगे और उस दिन गरीबों में, मजदूरों में, जितने भी छोटे वर्ग के लोग हैं उन सभी को फल दिए जाएंगे, खाना खिलाया जाएगा भरपेट और फिर कपड़े भी बांटे जाएंगे। यानी कि shivpal yadav के खेमे में अभी से तैयारी शुरू हो गई, जिसको लेकर उन्होंने अपने तमाम कार्यकर्ताओं को पत्र भी लिख दिया है कि इस दिन वो अच्छे से तैयार रहें ताकि इनके जन्मदिन को, mulayam singh के जन्मदिन को भव्य तरीके से मनाया जाए। इन सबके बीच में सवाल यही खड़ा होता है कि अभी से जिस तरीके से shivpal yadav ने पार्टी को लेकर के, यानी कि साल 2019 के लोकसभा चुनाव बिल्कुल करीब हैं और पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए, पार्टी को अस्तित्व में लाने के लिए एक ऐसे अहम चेहरे की जरूरत है जो पार्टी का वर्चस्व आगे बढ़ाए, जिसका पार्टी का अस्तित्व को आगे बढ़ाए। और इसको लेकर के उन्होंने अभी से ही नेताजी को अपने जाल में फांसने की पूरी तैयारी कर ली है। पहले तो उन्होंने एक बैठक के दौरान साफ कर दिया था कि आप हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनिए, हम आपको मैनपुरी से टिकट देंगे। इन तमाम ऑफरों के बाद अब उन्होंने जिस तरीके का एक कदम उठाया जन्मदिन को लेकर के, ये वाकई उनका बहुत बड़ा कदम है। और इस अगर shivpal yadav इस तरीके का कोई कदम उठाते हैं, अगर जन्मदिन इस तरीके से मनाते हैं, तो ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि जन्मदिन वाले दिन पिता mulayam singh yadav बेटे अखिलेश और की ओर जाते हैं या फिर भाई शिवपाल की ओर जाते हैं, क्योंकि अगर दीपावली का मौका देखें तो दीपावली के समय में जिस तरीके से mulayam singh yadav ने दीपावली पे शाम के समय प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के कार्यालय जाकर के पूजा पाठ की, पूजा में हिस्सा लिया, मिठाइयां बांटी, इन सबको लेकर के सभी का यही कहना है कि mulayam singh yadav का जो प्यार है, जो दर्द है, वो shivpal yadav की ओर भी छलक रहा है, इसीलिए वो बार-बार दौड़ करके shivpal yadav की ओर जाके शामिल हो जा रहे हैं। और वहीं akhilesh yadav की बात करें तो मंच से, भरी मंच से भी वो चिल्ला चिल्ला के बेशक कह दें कि ये मेरा बेटा है और मैं एक नेता होने से पहले एक पिता हूँ, लेकिन इन सब के बीच में ऐसा लगता है कि ये इन दोनों भाई और बेटों में से किसी को बांट नहीं पा रहे हैं, इसलिए कभी शिवपाल की ओर जाते हैं तो कभी अखिलेश की ओर जाते हैं। लेकिन अब जन्मदिन वाले दिन देखना ये होगा कि आखिर उस दिन किसके यहाँ सबसे पहले जा करके अपना जन्मदिन मनाते हैं और जब चुनावी माहौल आ जाएगा तो चुनाव के माहौल में किसकी ओर सबसे पहले जाते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि जन्मदिन के मौके पर shivpal yadav कोई बहुत बड़ा ऐलान भी कर सकते हैं।
अब वो ऐलान क्या हो सकता है, इसको लेकर के राजनीतिक गलियारे में कयास ये लगाए जा रहे हैं कि शायद राष्ट्रीय अध्यक्ष पद को लेकर के mulayam singh yadav को ऑफर किया जाए कि वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने और उनको मैनपुरी से टिकट भी दिया जाएगा। ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है, क्या mulayam singh yadav shivpal yadav के इस ऑफर को एक्सेप्ट करते हैं या फिर अपनी ही पार्टी में बने रहेंगे? इन सबको लेकर के जिस तरीके से राजनीति गरमाई है, ये वाकई बहुत अलग तरीके की राजनीति है कि एक ही किरदार है, एक ही ऐसा इंसान है जिसको लेकर के बेटा भी लड़ रहा है और चाचा भी लड़ रहे हैं, और उसी इंसान के चलते इस परिवार में फूट भी आई है और परिवार भी बढ़ चुके हैं और पार्टियां भी बढ़ चुकी हैं। अब प्रसपा वर्सेस सपा, यानी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी वर्सेस समाजवादी पार्टी, और दोनों के संरक्षक घर ही के लोग हैं। एक तरफ shivpal yadav हैं और दूसरी तरफ akhilesh yadav हैं, और दोनों ही mulayam singh yadav के चहेते हैं, दुलारे हैं, प्यारे हैं, और इन्हीं दोनों का प्यार देख करके mulayam singh yadav ये साफ नहीं कर पा रहे कि आखिर उन्हें किसकी ओर जाना है, बेटे akhilesh yadav की ओर जाना है या फिर भाई shivpal yadav की ओर जाना है। चुनावी माहौल में साफ हो जाएगा कि आखिर mulayam singh yadav का रुख किस ओर है। अगर वहीं जन्मदिन की बात करें तो अगर जन्मदिन मनता है और akhilesh yadav के जन्मदिन को छोड़ करके, उनकी पार्टी को छोड़ करके, अगर अपने जन्मदिन के मौके पर वो समाजवादी पार्टी के जन्मदिन के पूरे कार्यालय को, पार्टी को छोड़ करके अगर वो प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की ओर जाते हैं, वहाँ पे अगर जन्मदिन भव्य तरीके से मनाते हैं, तो इससे तो साफ हो जाएगा कि वाकई mulayam singh yadav का जो दिल प्रेम है वो shivpal yadav की ओर ही है, तभी उनका दर्द बार-बार छलक रहा है। अब जन्मदिन के मौके पर साफ हो जाएगा कि आखिर mulayam singh yadav का रुख किस ओर है, बेटे akhilesh yadav की ओर या फिर भाई shivpal yadav की ओर। वहीं दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए spn9news।